Hello everyone, tikles academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में parabola by rectangular method ये टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका सिक्स्थ प्रॉब्लम स्टडी करेंगे। तो क्वेश्चन क्या रहेगा उसके लिए? क्वेश्चन रहेगा, On a cricket ground, the ball thrown by a fielder reaches the wicket keeper following the parabolic path. Maximum height achieved by the ball above the ground is 30 meter. Draw the path of the ball. The distance between the fielder and the wicket keeper is 70 meter. तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, इसका सॉल्यूशन हमें ड्रॉ करना है और सॉल्यूशन ड्रॉ करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्वेश्चन में यहाँ पे अगर parabola ड्रॉ करना है तो उसका बेस और हाइट क्या रहेगा वो हम पहले चेक कर लेंगे, then after इसका सॉल्यूशन बनाएंगे। क्वेश्चन हमने आज के वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप वहां से वो आसानी से देख सकते हैं। तो क्वेश्चन में यहाँ पे जो लिखा है ये तो कंफर्म है कि ये parabola का क्वेश्चन है, क्योंकि क्वेश्चन में ही कहीं ना कहीं लिखा है कि पैराबोलिक पाथ। देखो क्वेश्चन में क्या-क्या लिखा है। सबसे पहले लिखा है ऑन अ cricket ground, और यहाँ पे जो कंडीशन दिए हैं वो फील्डर और विकेट कीपर के बीच में क्या हो रहा है वो यहाँ पे दिया है। तो क्वेश्चन में लिखा है on a cricket ground the ball thrown by a fielder reaches the wicket keeper following the parabolic path. इसका मतलब ये है, चलो मान लो कि यहाँ पे फील्डर है, ठीक है, और मान लो कि यहाँ पे विकेट कीपर है, ठीक है, और क्वेश्चन में लिखा है कि फील्डर ने विकेट, विकेट कीपर की तरफ बॉल थ्रो किया है। अब जाहिर सी बात है जो बॉल थ्रो किया है वो इस तरह से फील्डर थ्रो, अ, करेगा तो ये जो बॉल है ये पैराबोलिक पाथ फॉलो करेगा और ये विकेट कीपर के पास पहुंचेगा, ये कंफर्म है। अब क्वेश्चन में आगे क्या दिया है, क्वेश्चन में आगे लिखा है maximum height achieve by the ball above the ground is 30 metre. देखो यहाँ पे ग्राउंड लेवल है, ये जो बॉल को थ्रो किया है तो ये जो हाइट है, देखो ये जो हाइट फ्रॉम the ground, ये हाइट कितनी है, तो ये हाइट दी है 30 मीटर। और क्वेश्चन में आगे लिखा है draw the path of the ball, the distance between the fielder and the wicket keeper is 70 metre. ये जो फील्डर है और विकेट कीपर है इसके बीच में डिस्टेंस क्या है, तो ये दिया है यहाँ पे 70 मीटर, ये क्वेश्चन में दिया है। तो फाइनली हमें parabola ड्रॉ करने के लिए बेस और हाइट चाहिए होता है, तो हमें यहाँ पे बेस मिल गया, तो हम यहाँ पे बेस लिख लेंगे, कितना है बेस है यहाँ पे 70 मीटर, और हाइट यहाँ पे हम लिख लेंगे, हाइट दिया है कितना 30 मीटर, ये दिया हुआ है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जो डिस्टेंसेस दिए हैं वो मी-, मीटर में दिए हैं, वो सेंटीमीटर में दिए हैं क्या या मिलीमीटर में दिए हैं क्या? नहीं, ये दोनों के दोनों मीटर में दिए हैं। जबकि आपको जो ड्राइंग बुक में ड्रॉ करना है या जब आपको शीट में ड्रॉ करना है तो वो सेंटीमीटर या मिलीमीटर में ड्रॉ करना होता है। तो ये मीटर में दिया है, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, एक स्केल कंसीडर करना पड़ेगा और वो स्केल के अकॉर्डिंग ये मीटर्स को सेंटीमीटर में लेके फिर आपको सॉल्यूशन ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो यहाँ पे हम स्केल लेंगे। अब स्केल क्या लेना है, देखो स्केल क्या लेना ये पूरा चॉइस आपका है, ठीक है। तो चलो हम यहाँ पे स्केल लेंगे कि, अ, 5 मीटर का 1 सेंटीमीटर, तो हम यहाँ पे स्केल ले लेंगे। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे by taking scale that is, uh, 1 centimetre equal to 5 metre, ऐसा हमने स्केल लिया है। 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 5 मीटर, यानी 5 मीटर के लिए 1 सेंटीमीटर यूज करना है। तो बेस 70 मीटर है और हाइट 30 मीटर है, तो इसके लिए यहाँ पे, अ, अ, यहाँ पे सेंटीमीटर में अगर आप कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या होगा, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे। तो चलो हम यहाँ पे लिख लेंगे, देखो यहाँ पे लिखते हैं that is base बनेगा। बेस क्या दिया है, ये दिया है 70, अ, मीटर, तो क्या करो 70 को 5 से डिवाइड करो, तो ये हम, हमें यहाँ पे मिल जाएगा कितना 14, और ये सेंटीमीटर में मिल जाएगा, ठीक है। तो बेस हो गया 14 सेंटीमीटर, ये कंफर्म है। और हाइट की अगर बात करें तो हाइट दिया है यहाँ पे 30 मीटर, तो क्या करो 30 को 5 से डिवाइड करो, जो स्केल है ना स्केल से डिवाइड करो, तो 30 बाई 5 कितना 6 सेंटीमीटर। तो फाइनली हमें बेस और हाइट पता चल गया। जो हमें पैराबोला ड्रॉ करना है उसका बेस ड्राइंग बुक में हमें 14 सेंटीमीटर लेके ड्रॉ करना है और हाइट 6 सेंटीमीटर लेके ड्रॉ करना है। तो चलो फाइनली अब पैराबोला ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। लेकिन पैराबोला ड्रॉ करने के लिए पैराबोला कौन से मेथड से ड्रॉ करना, ये क्वेश्चन में कहीं लिख-, लिखा है क्या? नहीं, मेथड का नाम दिया नहीं है। इसका मतलब parabola tangent method से ड्रॉ करो या रेक्टेंगुलर oblong method से ड्रॉ करो, ऐसा क्वेश्चन में कुछ दिया है क्या? नहीं। अगर ऐसा नहीं दिया है तो ये पूरी चॉइस आपकी है कि आपको RectangularMethod यूज करना है या टेंजेंट मेथड यूज करना है, ये पूरा चॉइस आपका है। तो चलो हम एक काम करते हैं, हम इसका सॉल्यूशन बनाएंगे बाय यूजिंग RectangularMethod. तो ये देखिए सबसे पहले हमने 14 सेंटीमीटर का बेस लाइन यहां पे ड्रॉ कर लिया है। हम इसको नेमिंग देंगे एज ए एंड बी। ये ए बी का लेंथ है that is 14 centimetre, जो कि बेस है जो हमने स्केल से यहाँ पे डिवाइड करके निकाले थे, ठीक है। और अब आपको यहाँ पे हाइट शो करना है, लेकिन हाइट शो करने के लिए क्या करो, ये इसका मिड पॉइंट ले लो, इसका सेंटर ले लो, ये जो बेस है इसका सेंटर हम यहाँ ले लेंगे। तो ये हमने सेंटर ले लिए और सेंटर जो है वो 7 सेंटीमीटर पे होगा। और अब आपको यहाँ पे हाइट शो करना है, तो क्या करो प्रोटेक्टर से सबसे पहले यहाँ परपेंडिकुलर एक एंगल शो करो। तो ये देखो ये हमने परपेंडिकुलर एंगल यहाँ पे ले लिया है। और अब आपको यहाँ पे हाइट शो करनी है, क्या हाइट है, 6 सेंटीमीटर की हाइट है और ये एग्जैक्टली परपेंडिकुलर चाहिए, ध्यान में रखो। और ये जो हाइट हमने शो किए हैं, यहाँ ऊपर का जो पॉइंट है यहाँ पे हम कहेंगे पॉइंट सी, ओके। और अब आपको यहाँ पे RectangularMethod फॉलो करना है, तो RectangularMethod के लिए आपको रेक्टेंगल ड्रॉ करना जरूरी है। तो चलो रेक्टेंगल क्रिएट करेंगे। तो रेक्टेंगल क्रिएट करने के लिए क्या करो, आप रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर का यूज करो, ठीक है। और फिलहाल हमारे पास ये एक सिंगल स्केल है, हम ये सिंगल स्केल से बनाएंगे। हम क्या करेंगे, ये जो स्केल है ये बेस को ऐसा पैरेलल सेट कर लेंगे और यहां से ऊपर तक ले, ले जाएंगे सी तक, और सी से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
और अब ये जो हाइट है, हाइट को एग्जैक्टली, अ, पैरेलल ये स्केल हम सेट करेंगे, इसको बी तक लाएंगे, बी से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे और ए तक लाएंगे रिटर्न, और ए से भी वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट हो जाएगा। तो ये देखिए रेक्टेंगल तो बन गया है। ये जो पॉइंट है ये पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट डी, ठीक है, A B C and D, हम इसको कहेंगे ओ। और तो आपको क्या करना है, ये ए ओ एंड ए डी को डिवाइड करना है, लेकिन रूल ये है कि ये दोनों को इक्वल पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। It means अगर आप इसको 5 पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं तो इसको भी 5 पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा, इसको 6 पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं तो इसको भी 6 पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। दोनों को इक्वल पार्ट में डिवाइड करना कंपलसरी है। हम इसको 6 पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, दोनों को 6 पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले हम एडी को 6 पार्ट में डिवाइड करेंगे। एडी को 6 पार्ट में डिवाइड करने के लिए इसका लेंथ है 6 सेंटीमीटर, तो इसको 6 पार्ट में डिवाइड करने के लिए हम यहाँ पे 1 1 सेंटीमीटर के 6 पार्ट्स यहाँ पे ले लेंगे। ये देखिए हमने ले लिए, यहाँ पे नंबरिंग दे देंगे, नी-, नीचे से ऊपर देना है, ठीक है, 1, ये 2, ये 3, 4, 5 और वो 6। इस तरह से हमने ये डिवाइड कर लिया है। लेकिन ये जो एओ है ये स्केल से डायरेक्टली डिवाइड नहीं होगा। हमने एडी को स्केल से डिवाइड किए 1 1 से सेंटीमीटर के 6 पार्ट्स, लेकिन ये स्केल से डायरेक्टली डिवाइड नहीं हो पाएगा क्योंकि ये 7 सेंटीमीटर का लेंथ है। तो अगर ये डायरेक्टली डिवाइड नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करेंगे और फिर डिवाइड करेंगे। तो हम क्या करेंगे, एक इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ करेंगे 6 सेंटीमीटर का। ये देखिए ये हमने 6 सेंटीमीटर का इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ कर लिए। और अब क्या करो, ये 6 सेंटीमीटर के लाइन को 6 पार्ट में डिवाइड करो। इसको 6 पार्ट में डिवाइड करने के लिए 1 1 सेंटीमीटर का एक पार्ट ये डायरेक्टली यहाँ पे स्केल से डिवाइड हो जाएगा। तो ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड पार्ट, ये फोर्थ पार्ट, ये फिफ्थ और ये सिक्स्थ। देखो इस तरह से ये 6 पार्ट में डिवाइड हो गया। अब आपको क्या करना है, ये जो लास्ट पार्ट है ये सबसे पहले ये ओ से ज्वाइन करना है। तो ये देखो ये हम यहाँ पे डायरेक्टली ओ से ज्वाइन करेंगे। और अब इसको एग्जैक्टली पैरेलल, अब आपको रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर का यूज करना है। स्केल जो है ये जो फर्स्ट पार्ट जो आपने ज्वाइन की इसको एग्जैक्टली ऐसा, अ, पैरेलल सेट करना है और रोल कराते हुए पी-, अ, पीछे पीछे लाना है। और ये बाकी जितने भी पार्ट्स है सभी पार्ट से इस तरह से लाइंस ड्रॉ करना है। ये देखिए ये सभी पैरेलल लाइंस बनेंगी और ये फाइनली जो एओ का लेंथ है ये 6 इक्वल पार्ट में डिवाइड हो चुका है। और अब यहाँ नेमिंग दे दो, तो यहाँ पे ये जो फर्स्ट पार्ट है ये है 1, इसको कहो 2, ये है 3, ये 4, ये 5 और वो 6। इस तरह से फाइनली हमने एओ एंड एडी दोनों को 6 6 पार्ट में डिवाइड कर लिए। अब इतना होने के बाद क्या करना है, अब इतना होने के बाद ये जो पॉइंट सी है, सी से 1 ज्वाइन करो, सी से 2 ज्वाइन करो, सी से 3, सी से 4, सी से 5, ये ज्वाइन करना है। तो चलो ये ज्वाइन करेंगे और ये आपको फेंट पेंसिल का यूज करके ड्रॉ करना है।
तो ये देखिए हमने C1, C2, C3 up to C5 तक लाइंस ड्रॉ करे हैं। और अब इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो नीचे का 1 2 3 4 5 है यहाँ से वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करना है, that is parallel to the height. तो हाइट को एग्जैक्टली पैरेलल रखो स्केल और सभी पार्ट से यहाँ पे वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करो। तो ये देखिए लेफ्ट साइड के बॉक्स में यहाँ पे कंस्ट्रक्शन पूरा हो चुका है और अब यहाँ पे parabola ड्रॉ करने के लिए यहाँ पॉइंट्स मिलने वाले हैं। तो ये देखो ये वन का लाइन और ये सी वन का लाइन कहाँ पे क्रॉस कर रहा है, यहाँ पे, तो ये फर्स्ट पॉइंट है, ठीक है। ये सेकंड वर्टिकल लाइन और ये सी टू कहाँ पे क्रॉस कर रहा है, देखो यहाँ पे क्रॉस कर रहा है, ये सेकंड पॉइंट। उसके बाद ये थर्ड लाइन और ये सी थ्री कहाँ पे क्रॉस कर रहा है, ये यहाँ पे क्रॉस कर रहा है। Then next ये फोर और ये सी फोर यहाँ पे क्रॉस कर रहा है। Then ये फाइव और ये सी फाइव ये यहाँ पे क्रॉस कर रहा है। तो parabola ड्रॉ करने के लिए लेफ्ट साइड के बॉक्स में हमें पॉइंट्स मिल चुके हैं। ये सभी को जब हम ज्वाइन कर देंगे तो parabola का कर्व लेफ्ट साइड में हमें मिल जाएगा। और अब राइट साइड की अगर बात, बा, बात करें तो राइट साइड में भी आप बिल्कुल सेम कंस्ट्रक्शन करो, कोई दिक्कत नहीं है। या तो ये पॉइंट्स को पैरेलली इधर शिफ्ट करो वो भी चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये सभी पॉइंट्स हम उधर के बॉक्स में parallel to the base shift करेंगे और parallel to the base shift करने के लिए आपको फिर से रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर का यूज करना है। तो रोलर स्केल जो है वो आपको ऐसा बेस को पैरेलल सेट करना है और सभी जो पार्ट्स, सभी जो क्रॉस सेक्शन पॉइंट्स है यहां से आपको हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है। तो ये देखिए हमने सभी क्रॉस सेक्शन पॉइंट से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लिए हैं और अब इसके बाद कंपास का यूज करना है और इधर के पॉइंट्स का लेंथ लेके आपको उधर मार्क करना है, ठीक है। तो हम कंपास ले लेंगे। तो ये हमने कंपास ले लिया है। कंपास में लेंथ देखो, ये फर्स्ट पॉइंट जो है वो देखो, ये हाइट, ये हाइट वाली जो लाइन है यहां से ये फर्स्ट पॉइंट लेफ्ट साइड में जो है उसका लेंथ हम कंपास में ले लेंगे। तो ये देखो ये लेंथ हमने कंपास में ले लिए और इतना ही लेंथ आपको राइट साइड में मार्क करना है। तो ये देखो वही लाइन पे रखते हुए ये पॉइंट का लेंथ हम राइट साइड में मार्क करेंगे। ये देखो मार्क करें फर्स्ट पॉइंट। उसी तरह से ये सेकंड पॉइंट का लेंथ हम कंपास में ले लेंगे। ये हाइट से जितने लेफ्ट साइड में है ये हमने लेंथ कंपास में ले लिए और हाइट से राइट साइड में देखो उसी लाइन पे हम ये कट कर देंगे। ये देखो ये हमें सेकंड पॉइंट मिल गया। और अब थर्ड पॉइंट की बात करें तो ये थर्ड पॉइंट का भी हम लेंथ कंपास में ले लेंगे, ठीक है। और इसी तरह से जो है सभी पॉइंट्स का जो लेंथ है वो हम यहाँ पे मार्क करेंगे। तो ये देखिए सभी पॉइंट्स को हमने कंपास का यूज करके यहाँ पे मार्क किया है। देखो ये है वो पॉइंट्स। और अब आपको क्या करना है, ये सभी पॉइंट्स को ज्वाइन करना है, ठीक है। और यहां से आपको कर्व स्टार्ट करना है, ए से स्टार्ट होगा, ठीक है। और इस तरह से ये पूरा ज्वाइन करना है, सी से जाएगा और ये बी तक पहुंच जाएगा। और इस तरह से ये, ये ड्रॉ करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप फ्री हैंड इसको ज्वाइन करो या तो फ्रेंच कर्व का यूज करो। वैसे फ्रेंच कर्व का यूज करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, बहुत ही अच्छा और स्मूथ कर्व बनेगा। लेकिन फिलहाल इतना बड़ा फ्रेंच कर्व हमारे पास नहीं है, तो हम इसको फिलहाल फ्री हैंड ज्वाइन कर लेते हैं। ए से स्टार्ट करेंगे, सी से पास होते हुए बी तक पहुंच जाएंगे।
तो ये देखिए, ये हमने पैराबोला कर्व यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है, लेकिन ये बहुत अच्छा नहीं बना है क्योंकि ये हमने फ्री हैंड ज्वाइन किया है। लेकिन जब आप इसको ड्राइंग बुक में फ्रेंच कर्व का यूज करके ड्रॉ करोगे ना तो बहुत ही अच्छा और स्मूथ कर्व बनेगा, ठीक है। तो फ्री हैंड की वजह से थोड़ा सा कम ज्यादा हो गया है। और ये पैराबोला जब आप ड्राइंग बुक में ड्रॉ करोगे तो आपको डार्क पेंसिल का यूज करके ड्रॉ करना है, और ये बेस और हाइट आपको सेमी डार्क ड्रॉ करना है, और ये रेड कलर के पेन से जो कुछ भी हमने बनाया है वो आपको फेंट पेंसिल से ड्रॉ करना है, ठीक है। डायमेंशन जो है वो आप सेमी डार्क लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। डायमेंशन है यहाँ पे 70 मीटर का बेस और हाइट है 30 मीटर का। जो ओरिजिनल डायमेंशन है वो आपको शो करना है, जो सेंटीमीटर में आपने कन्वर्ट किए थे वो आपको यहाँ शो नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और जो पैराबोला है यहाँ पे आप नेमिंग दे सकते हैं, जैसे यहाँ पे पहला पॉइंट है, यहाँ पे P1 लिखो, यहाँ P2 लिखो, P3, P4, P5, P6, इस तरह से आप नेमिंग दिए तो भी चलता है। कुछ कॉलेजेस में नेमिंग देने के लिए कहते हैं तो कुछ कॉलेजेस में नेमिंग देने के लिए नहीं कहते हैं, सिर्फ एक प्लेन पैराबोला ड्रॉ करने के लिए कहते हैं। तो आपके कॉलेज में आपके लेक्चरर आपको जो बता रहे हैं आपको उसी के अकॉर्डिंग चलना चाहिए, ठीक है। तो फिलहाल क्वेश्चन में जो कुछ भी दिया था उसके अकॉर्डिंग ये पूरा सॉल्यूशन आपके सामने है। सॉल्यूशन यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये पूरा सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। ये सॉल्यूशन आपको अपनी ड्राइंग बुक में जरूर ड्रॉ करके देख लेना चाहिए। ये था how to draw parabola by rectangular method, ये टॉपिक का प्रॉब्लम नंबर 6। इसके पहले जो हमने इसके 5 प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए, और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.